Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है, फर्स्ट सेमेस्टर की बात करेंगे हम लोग, जिसमें हम Sociology की बात करेंगे, Sociology के पेपर के बारे में बात करेंगे। और यहाँ बहुत ज़्यादा important क्वेश्चन बनता है। ये क्वेश्चन आपसे रिटन एग्जाम से पूछता है और जिसके भी एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी हमारे PDF को डाउनलोड कर पाएंगे। उसमें भी हमने एमसीक्यू क्वेश्चन करा रखे हैं बहुत ज़्यादा important वाले। आप एमसीक्यू के लिए PDF को डाउनलोड कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाइए, वहीं सारे लिंक दे रखे हैं, जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहां से PDF को डाउनलोड कर पाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। देखो Paper Hacker YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेंगे सभी लोग और important क्वेश्चन मैंने पहले से पहले डाल रखे हैं, उन क्वेश्चनों को देख कर चले जाना है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है 2022 में आने वाले question, B.Sc first year, second year, third year, आप उसको जाके देख सकते हैं। यहाँ देखो बोला गया है समाजशास्त्र का मानव शास्त्र से संबंध स्पष्ट करो। इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र जुड़वा बहने हैं, स्पष्ट करो। ये बहुत ज्यादा बनता है कि जुड़वा बहने हैं, आप मुझे बताओ, ठीक है, कि समाजशास्त्र और मानव शास्त्र है वो जुड़वा बहने हैं, ये स्पष्ट कर दो तुम, क्या है ये, ये आपसे पूछेगा। तो आप किस प्रकार से इस क्वेश्चन को सिंपल बताओगे, तो देखो बताओगे कि मानव शास्त्र दृष्टि के, देखो मानव शास्त्र, सॉरी, मानव शास्त्र सृष्टि के प्रारंभ से मानव की शारीरिक, देखो जो मानव शास्त्र है वो सृष्टि, मानव शास्त्र सृष्टि के प्रारंभ, जब सृष्टि का प्रारंभ हुआ था, जब सृष्टि का जन्म हुआ था, उससे ही मानव की शारीरिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और उसके उद्विकास संबंधी विशेषताओं का क्रमबद्ध अध्ययन करता है। कि भाई ये बताता है मानव शास्त्र कि जब सृष्टि का जन्म हुआ, जब सृष्टि पैदा हुई, सृष्टि हुई बनी, उस समय से मानव की शरीर कैसा था, सामाजिक उसका क्या था, सामाजिक शास्त्र के बारे में, और उसके सांस्कृतिक और उद्विकास में क्या क्या संबंध हुआ, मतलब किस प्रकार से उसका विकास हुआ, सांस्कृतिक संबंध क्या थे उसके, ये सब कुछ मानव शास्त्र हमें बताती है, उसकी विशेषताओं के बारे में बताती है। उसके बाद में जो समाजशास्त्र है, अब देखो समाजशास्त्र का देखो यहाँ एक पॉइंट हो गया हमारा, एक पॉइंट अब देखो यहां से देखेंगे, समाजशास्त्र और मानव शास्त्र एक दूसरे से, देखो यहां से दूसरे पॉइंट नहीं देखेंगे, पूरा लाइन इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यह कह रहा है समाजशास्त्र और मानव शास्त्र एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित है, मतलब समाजशास्त्र और मानव शास्त्र एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित है। ये क्रोबर ने क्या बताया था, जो क्रोबर नाम के एक वैज्ञानिक थे, मतलब एक व्यक्ति था, समाजशास्त्र कह सकते हैं, समाजशास्त्री था, उन्होंने कहा कि जुड़वा बहने हैं, उन्होंने कहा ये दोनों जुड़वा बहने हैं। अब कभी पूछ ले कि समाजशास्त्र मानवशास्त्र जुड़वा बहने हैं, ये किसने कहा, तो आप कहेंगे क्रोबर ने कहा था। किसने कहा था? क्रोबर ने। अब कहा, अब उन्होंने कहा कि दोनों विज्ञान समान तो कह रहे हैं समान समस्याओं का अध्ययन करते हैं। मतलब कि दोनों जो विज्ञान हैं, जैसे कि समाजशास्त्र विज्ञान और मानव शास्त्र विज्ञान, ये दोनों जो विज्ञान हैं वो क्या करती हैं, दोनों विज्ञान समान समस्याओं का अध्ययन करती हैं और दोनों का एक ही उद्देश्य सामाजिक संबंधों एवं सामाजिक संगठनों का अध्ययन करना है। दोनों विज्ञान का एक ही संबंध है कि वो भी समाज के बारे में बताएगा और सामाजिक संबंधों के बारे में और सामाजिक संगठनों के बारे में बताएगा। दोनों विज्ञान यही बताते हैं। साथ ही साथ समाजशास्त्र का संबंध वर्तमान जटिल समाज से है। मतलब कि उन्होंने कहा जो समाजशास्त्र है उसका संबंध उसका संबंध वर्तमान जटिल समाज से है। वर्तमान में जो चल रहा है समाज उसकी बात करता है कौन, समाजशास्त्र। लेकिन मानव शास्त्र का आदिम समाज से है। मतलब क्या है, आदिम समाज का मतलब है पिछले, हो सकता है जो मतलब कैसे कैसे उन लोगों में विशेषता हुई, संस्कृत हुई, वो उसके बारे में बताता है। लेकिन वर्तमान में क्या चल रहा है ये समाजशास्त्र बताता है। मानव शास्त्र आदिम समाज के बारे में बताता है, ठीक है, समाज से है, आदिम समाज से है। उसके बाद बोला गया जो प्रोफेसर सत्य सत्यव्रत थे, उन्होंने कहा, जो प्रोफेसर सत्यव्रत थे उन्होंने कहा यदि समाजशास्त्र, यदि समाजशास्त्र के, देखो कहा, यदि समाजशास्त्र के कपड़े उतार दिए जाएं, कह रहा है यदि समाजशास्त्र के कपड़े उतार दिए जाएं तो वह मानव शास्त्र बन जाता है। उन्होंने कहा, प्रोफेसर सत्यव्रत ने कहा कि यदि समाजशास्त्र के कपड़े उतार दिए जाएं तो वह मानव शास्त्र बन जाता है, और मानव शास्त्र को कपड़े पहना दिए जाएं, और बोला गया है और मानव शास्त्र को कपड़े पहना दिए जाएं तो वह समाजशास्त्र बन जाता है। ऐसा टॉपिक आ जाता है कभी कभी कि ये बात किसने कहा, ये ग्रंथ किसका है, ये कथन किसका है कि यदि समाजशास्त्र के कपड़े पहना दिए जाएं तो वो मानव, उतार दिए जाए तो मानव शास्त्र, और मानव शास्त्र को कपड़े पहना दिए जाए तो समाजशास्त्र बन जाता है। ये किसने कहा? तो आप इस प्रकार से आपको इसको एक्सप्लेन कर पाएंगे। ये कहा था प्रोफेसर सत्यव्रत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखो, यहां इस प्रकार से हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे कि मानव शास्त्र एक, मानव शास्त्र की एक शाखा, मानव शास्त्र की एक शाखा, यहां कह रहा है मानव शास्त्र की एक शाखा के रूप में सामाजिक मानव शास्त्र का क्षेत्र सबसे अधिक विस्तृत है। यहां बोला गया है कि मानव शास्त्र की एक शाखा के रूप में सामाजिक मानव शास्त्र का क्षेत्र सबसे अधिक विस्तृत है और सामाजिक मानव शास्त्र आदिम संस्कृति का व्यापक अध्ययन करता है। जो आदिम आदिम समाज कह सकते हैं मानव शास्त्र है, वो आदिम समाज आदि आदिम संस्कृति का अध्ययन करता है, ठीक है, अध्ययन करता है। और समाजशास्त्र मानवीय संस्कृति का भी संशोधित कह सकते हैं संशोधित करता है, ठीक है।
संशोधित रूप है या संशोधित करता है, संशोधित रूप है। और वास्तव में यह कह रहा है, वास्तव में सामाजिक मानव शास्त्र, भौतिक मानव शास्त्र और समाजशास्त्र को जोड़ने वाली प्रमुख कड़ी है। जो कह सकते हैं जो समाज, सामाजिक मानव शास्त्र है वो भौतिक मानव शास्त्र और सामाजिक शास्त्र को जोड़ने वाली प्रमुख कड़ी है। और देखो बोला गया है मानव शास्त्र के अध्ययनों के आधार पर समाजशास्त्र आधुनिक विकास की समस आधुनिक विकास की समस्याओं का समा आ, कह सकते हैं समाधान करने के, देखो यहाँ को नीचे आते हैं, हाँ देखो यहाँ तक आया ये, यहाँ तक पूरा क्वेश्चन देखो यहाँ बोला गया है, देखो कह रहा है मानव शास्त्र के अध्ययन के आधार पर समाजशास्त्र आधुनिक समाज की समस्याओं का समाधान करने के प्रयास करता है। ठीक है, अब यहाँ जो समाधान प्रयास करेगा समाजशास्त्र आधुनिक समाज की समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करता है। दूसरी ओर मानव दूसरी ओर समाजशास्त्र द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली नवीन विधियों और उपकरणों की सहायता से जो आदिम समाज के दिए गए तथ्य सुविधापूर्वक खोजने का या खोजे जा सकते हैं, ऐसे कह सकते हैं खोजने का प्रयत्न करता है या खोजे जा सकते हैं। ठीक है, जो आदिम समाज के जो दिए गए तथ्य होते हैं वो सुविधापूर्वक खोजे जा सकते हैं। उसके बाद में जो बोटोमोर थे, कह सकते हैं बोटोमोर ने बताया कि जो मानव शास्त्र और समाजशास्त्र का संबंध, मानव शास्त्र और समाजशास्त्र का जो संबंध है वो भारतीय समाज का उदाहरण देकर स्पष्ट किया जा सकता है। मतलब कि भारतीय समाज का उदाहरण देकर स्पष्ट किया जा सकता है। इसके अनुसार भारतीय कह सकते हैं कि जो भारतीय समाज ना तो औद्योगिक रूप से विकसित है और ना ही ना ही आदिम सम, आदिम समाजों की भांति पिछड़ा हुआ है। उन्होंने कहा, जो बोटोमोर थे उन्होंने कहा कि जो भारतीय समाज है, भारत का जो समाज है, भारत के जो लोग हैं, उनके जो रहन सहन है, समाज है, उसमें भारतीय समाज में ना तो औद्योगिक रूप से विकसित है, वो औद्योगिक रूप से विकसित है और ना ही वो आदिम समा, आदिम समाजों की भांति पिछड़ा हुआ है। इसीलिए भारत जैसे विकासशील समाजों में समाजशास्त्र और मानवशास्त्र का अध्ययन वस्तु लगभग समान है। ठीक है, इन दोनों की क्या है अध्ययन वस्तु क्या है लगभग समान है, इसीलिए इन दोनों को समाजशास्त्र को मानव शास्त्र को क्या बोलते हैं, ये आपस में जुड़वा बहने बोला जाता है और ये दोनों क्या है आपस में समान होती हैं, लगभग समान होती हैं, इसीलिए इन्हें जुड़वा बहने बोला जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को प्रेस करेंगे, बस इतना ही पढ़ेंगे। आप इसको नोट भी कर सकते हैं अपने बुक में, या फिर नो, आप नोट्स बना रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं तो आप इसको नोट्स कर सकते हैं। यदि आप नहीं कर रहे हैं तो हमारे इस नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.